आज हम बेबी अंडरवियर की drafting करना सीखेंगे। मेजरमेंट इस प्रकार है, हिप 24 इंच, हिप 24 इंच। हमें जो हिप मिला हुआ है इसी के अकॉर्डिंग हम इसकी लंबाई और चौड़ाई का नाप लगाएंगे। लगाने के लिए सबसे पहले हम फुल लेंथ निकालेंगे। फुल लेंथ निकालने का जो फॉर्मेट है, hip divide by 3 plus 2 inch. Hip को 3 से भाग करना है, उसमें जमा 2 करना है। हिप डिवाइड बाय 3 किया तो 8 इंच जमा 2 इंच बराबर 10 इंच। हिप को 3 से भाग करने पे 8 इंच जमा 2 इंच बराबर 10 इंच। 10 इंच हमारी लेंथ निकल करके आई। सबसे पहले हम 10 इंच लेंथ का निशान लगाएंगे। ये हमने लेंथ का निशान लगाया। अब हम इसकी विड्थ निकालेंगे। विड्थ निकालने के लिए hip divide by 4 plus 1 inch, hip divide by 4 plus 1 inch. Hip हमारा 24 है, हिप को 4 से भाग किया तो 6 इंच जमा 1 इंच बराबर 7 इंच। हिप को 4 से भाग करने पर 6 इंच जमा 1 इंच बराबर 7 इंच इसकी चौड़ाई निकल करके आई। 7 इंच हम इसकी चौड़ाई रखेंगे। 10 इंच हमने इसकी लेंथ रखी अंडरवियर की और 7 इंच चौड़ाई रखी। नीचे भी हम इसकी चौड़ाई के लिए जो निशान लगाएंगे वो लेंथ हमने रखी है 10 इंच, इधर भी हम 10 इंच पर ही निशान लगाएंगे। सबसे पहले हमने बेबी अंडरवियर के लिए लेंथ निकाली। लेंथ हमने इस फॉर्मेट के हिसाब से निकाली, विड्थ हमने इस फॉर्मेट के हिसाब से निकाली। ये निकालने के बाद जो हमारी लेंथ है उसका हाफ करेंगे। लेंथ का हाफ करेंगे, हमारी 10 इंच थी तो 5 इंच पर हमारा लेंथ का हाफ, ये हमने लेंथ का हाफ किया यहाँ पे। ये हमारी फोल्ड साइड है, फोल्ड साइड है ये वाली।
ध्यान देना है आपको फोल्ड साइड की तरफ से, ये ओपन साइड है, ये फोल्ड साइड है। इस कॉर्नर से अंदर की तरफ जाना है हमें hip divide by 12 plus 1 inch. Hip को 12 से डिवाइड करने पे 24 को 12 से डिवाइड करने पर 2 इंच जमा 1 इंच बराबर 3 इंच। 24 को 12 से डिवाइड करने पर 2 inch plus 1 inch is equal to 3 inch. इस लाइन से 3 इंच हम अंदर की तरफ जाके निशान लगाएंगे। 3 इंच ये अंदर की तरफ जाके निशान लगाया, लेंथ का हाफ किया और एक सीधी रेखा मिला देंगे, इन दोनों लाइनों को मिलाएंगे। इतना करने के बाद ये यहां से यहां तक ये जो हमारी रेखा है इसका हाफ करेंगे, इस रेखा का हाफ करेंगे, हाफ करके आधा इंच ऊपर की तरफ निशान लगाएंगे। आधा इंच ऊपर की तरफ निशान लगा करके इसकी हम शेप करेंगे। ये हम गोलाई करेंगे आधा इंच पे। इसी रेखा का सेंटर के करके हम पौना से 1 इंच फिर निशान लगाएंगे, फिर हम इसकी गोलाई करेंगे। ये जो 1 इंच पे गोलाई की है ये हमारी फ्रंट की गोलाई है। ध्यान रखना है आपको, इस रेखा से इस रेखा तक हमने हाफ किया, हाफ करके आधा इंच ऊपर की तरफ हमने निशान लगाया, इसकी गोलाई की, फिर पौना इंच, यहीं से पौना इंच लेके ये यहां तक अंदर की तरफ गए हम, पौना इंच से 1 इंच तक। जितनी भी हमें शेप देनी है उतना ही हम आगे जाएंगे, 1 इंच से ज्यादा ऊपर नहीं जाएंगे। सबसे पहले हमने इसका हाफ किया, हाफ करके आधा इंच अंदर गए, फिर इसकी शेप की, फिर पौना इंच से 1 इंच ऊपर आए और इसकी शेप की। ऊपर की तरफ आधा इंच अंदर आना है, आधा इंच अंदर आके और इसको कमर की शेप देनी है इस प्रकार। अब यहाँ पे हमें लिखना है, ये हमने आधा इंच किया, यहां से यहां तक hip divide by 4 plus 1 inch is equal to 7 inch. ये हम यहां से यहां तक हम अंदर आए थे, hip divide by 12 plus 1 inch. ये हमारी फोल्ड साइड है, ये वाली ओपन साइड है।
यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं, ये हमने जो लेंथ ली थी, ये यहाँ पे हमने ली थी length hip divide by 3 plus 2 inch is equal to 8 inch is equal to यहाँ पे 8 3 10 inch. Hip divide by 3 8 plus 2 is equal to 10 inch. ये हमारी बेबी अंडरवियर की drafting बनकर तैयार हुई।